इस कहानी की शुरुआत में हमें दो जादूगर शेरनो मोर और फिन को आपस में लड़ते दिखाया जाता है। शेरनो मोर एक बुरा जादूगर था। उसने लीना नाम की एक राजकुमारी को पकड़ लिया था, जिससे फिन प्यार करता था। फिन लीना को बचाने के लिए शेरनो मोर से लड़कर उसे हरा देता है। फिर जब फिन लीना को छुड़ाने के लिए जाता है तो शेरनो मोर के माया जाल में फंस गया था, जिसकी वजह से उसका जादू काम नहीं करता और नीचे गिर जाता है। तभी शेरनो मोर लीना के अंदर से उसका प्यार निकालकर उसे पत्थर का बनाकर लीना के प्यार को अपनी जादुई छड़ी में भर लेता है, जिसकी वजह से वो और शक्तिशाली बन गया था। फिर फिन उसे कहता है कि मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूंगा और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। फिर हम प्रेजेंट में रुसलान नाम के एक लड़के को देखते हैं जो शूरवीर बनना चाहता था। रुसलान लेस्टर नाम के एक दोस्त के साथ मिलकर लोगों को शेरनो मोर और फिन की कहानी सुनाता है। तभी वहां से कुछ सैनिक निकलते हैं जिन्हें देखकर रुसलान अपनी लाइंस भूल जाता है, क्योंकि वो भी एक शूरवीर बनना चाहता था। रुसलान के लाइन भूलने की वजह से सभी लोग वहां से चले जाते हैं। ये देखकर रुसलान लेस्टर से कहता है कि तुम्हें कोई शूरवीर का नाटक लिखना चाहिए ताकि मैं योद्धा बनकर एक राजकुमारी को बचा सकूं और अपना सपना पूरा कर लूं। तो लेस्टर कहता है कि योद्धा के बेटे ही योद्धा बनते हैं और तुम एक एक्टर के बेटे हो। वहीं मिला जो एक राजकुमारी है, उसके डैड उसे शादी करने को कहते हैं, मगर मिला शादी नहीं करना चाहती थी, इसीलिए वो अपने कमरे के गेट को अंदर से बंद कर लेती है। राजा मिला से गेट खोलने को कहते हैं, मगर मिला गेट नहीं खोलती। तो राजा खुफिया रास्ते से कमरे के अंदर आ जाते हैं और मिला से वादा करते हैं कि जैसे मैं तुम्हारा ध्यान रखता हूँ, तुम्हारा पति भी ठीक वैसे ही तुम्हारा ध्यान रखेगा। तो मिला कहती है कि मैं कैद नहीं रहना चाहती, मैं दूसरे लोगों की तरह अपनी जिंदगी को जीना चाहती हूँ, इसीलिए मुझे शादी नहीं करनी। अगर आज मैं जिंदा होती तो मुझे समझाती, मगर आप हमेशा मुझे बंद करके रखना चाहते हो। तो राजा मिला को समझाते हुए कहते हैं कि अगर मैं अचानक मर गया तो तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा, ऊपर से तुम एक राजकुमारी हो, तुम्हें उसी तरह से रहना होगा। लेकिन मिला को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और वो कहती है कि मैं नहीं चाहती कि कोई मेरा ध्यान रखे, मैं अकेले ही खुश हूँ। ये सुनकर राजा को गुस्सा आ जाता है और वो मिला से कहते हैं कि अगर कल तक तुमने कोई लड़का पसंद नहीं किया तो मैं किसी से भी तुम्हारी शादी करा दूंगा। ये कहकर राजा वहाँ से चले जाते हैं। वहीं रुसलान फल लेकर बाजार से घर जा रहा था, तभी एक राजकुमार के घोड़े से टकराकर नीचे गिर जाता है। रुसलान राजकुमार से कहता है कि तुम्हें मुझसे माफी मांगनी होगी, लेकिन राजकुमार रुसलान से माफी नहीं मांगता और उसका मजाक बनाकर वहाँ से चला जाता है। वहीं मिला को पता था कि उसके डैड उसकी शादी जल्दी कर देंगे, इसलिए वो खिड़की से कूदकर घर से भाग जाती है और शहर में घूमने लगती है। वहीं मिला को रात में कुछ डाकू मिलते हैं जो मिला से उसका नेकलेस मांगते हैं, लेकिन मिला डाकुओं को नेकलेस नहीं देती क्योंकि उसकी माँ की आखिरी निशानी थी।
इसीलिए मिला उन डाकुओं को मारकर वहाँ से भागने लगती है। तभी वो रुसलान से आकर टकराती है। मिला रुसलान से कहती है कि मुझे मदद की जरूरत है, तुम किसी शूरवीर को बुलाओ। रुसलान कहता है कि मैं योद्धा हूँ और वो डाकुओं से लड़कर उन्हें मार देता है, मगर वहाँ और डाकू आ गए थे, जिसकी वजह से मिला और रुसलान वहाँ से भाग गए। रुसलान मिला से पूछता है कि तुम कहाँ से हो? मिला कहती है कि मैं अपनी जिंदगी से परेशान हो गई थी, जिसकी वजह से मैं घर से भाग आई हूँ, क्योंकि मुझ पर काफी पाबंदियाँ थी। अब मुझे अपनी लाइफ को खुलकर जीना है। रुसलान मिला को अपने साथ ले जाने लगता है और कहता है कि तुम्हारे सपने मैं पूरे कर सकता हूँ, मगर तुम्हें मुझ अजनबी पर भरोसा करना होगा। मिला की जान डाकुओं से रुसलान ने बचाई थी, जिसकी वजह से मिला उसके साथ चली जाती है। मिला रुसलान के साथ अपनी लाइफ को खुलकर जी रही थी, इसीलिए उसे रुसलान का साथ काफी अच्छा लग रहा था, जिसकी वजह से वो रुसलान से प्यार करने लगी। अगले दिन सुबह दोनों समुद्र के पास बैठे थे। मिला रुसलान से कहती है कि मैं तुम्हारे साथ काफी खुश हूँ और उसे किस करने लगती है, मगर अचानक समुद्र में भयानक तूफान आता है और वो मिला को अपने साथ ले जाने लगा। सैनिक मिला को तूफान में घिरा देकर राजा को उसके बारे में बताता है। रुसलान मिला का हाथ पकड़ लेता है। तूफान के अंदर से शेर नोमो निकलकर रुसलान से कहता है कि कोई भी मेरे माया जाल से नहीं बच सका। रुसलान मिला से कहता है कि तुम्हें मुझ पर भरोसा करना होगा, मैं तुम्हें बचाने जरूर आऊंगा। राजा रुसलान को पकड़ लेते हैं और उससे पूछते हैं कि तुमने मिला के साथ क्या किया। रुसलान को पता चलता है कि जिससे वो प्यार करने लगा था वो एक राजकुमारी थी। रुसलान कहता है कि मिला को शेर मोर ने पकड़ लिया है, जो जादू नगरी में रहता है। लोगों को रुसलान की बातों पर भरोसा नहीं होता और वो सब उसे झूठा बताते हैं। राजा सैनिकों से रुसलान को जेल में बंद करने को कहते हैं और सभी के सामने ऐलान करते हैं कि जो भी मिला को ढूंढ कर लाएगा मैं उसकी शादी मिला से करा दूंगा। रुसलान को बचाने के लिए उसका पालतू पंछी ऊना आता है, जो सैनिकों के ऊपर पाउडर डालकर रुसलान को बचा लेता है। सभी योद्धा मिला से शादी करने के लिए उसे ढूंढने जाते हैं। वहीं रुसलान लेस्टर के पास जाकर उसे पूछता है कि शेरनोमोर की कहानियों के बारे में उसे कहाँ से पता चला। लेस्टर कहता है कि वो सब मैंने अपने तेज दिमाग से लिखी थी। रुसलान कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, क्योंकि शेरनोमोर ने राजकुमारी को किडनैप किया है, जिसका मतलब है कि असलियत में है। लेस्टर कहता है कि मुझे कोई कहानी लिखने के लिए नहीं मिल रही थी, इसलिए मैं इस किताब को एक लाइब्रेरी से चुरा कर लाया था। रोलान लेस्टर को अपने साथ लाइब्रेरी की तरफ ले जाता है। राजकुमार भी रुसलान के पीछे जाता है। रुसलान और लेस्टर एक बड़े से पेड़ के अंदर गए, जहाँ एक लाइब्रेरी थी जिसके अंदर एक कैट रहती थी, जिसे देखकर रुसलान हंसने लगा। कैट उन्हें डराने के लिए अपनी बॉडी को और बढ़ाकर लेती है, जिससे वो काफी खतरनाक लग रही थी, क्योंकि वो एक जादुई कैट थी और लेस्टर के बुक चुराने की वजह से वो उन्हें मारने की कोशिश करती है। रुसलान कैट को शांत करने के लिए उसे एक पेड़ से चकमा देता है, जिसकी वजह से वो शांत होकर फिर से अपने छोटे रूप में आ गई। रुसलान केट से शेरनोमोर के बारे में पूछता है। केट कहती है कि शेरनोमोर ने कई राजकुमारियों को किडनैप कर रखा था, मगर कोई भी शेरनोमोर को हराकर अपने प्यार को वापस नहीं ले जा सका, क्योंकि उसने पूरी सेना और शूरवीरों को मार दिया। मगर तुम एक एक्टर हो, तुम उसे नहीं हरा पाओगे। रोसलान शेरनोमोर के पास जाने का रास्ता पूछता है। केट उन्हें अपने साथ ले जाती है और बताती है कि शेरनोमोर सौ साल में एक बार ऐसी राजकुमारी को किडनैप करता है जिसे किसी से प्यार हो गया हो और वो उसके प्यार की ताकत से अपनी खोई हुई जादुई शक्ति को फिर से पा लेता है और कहती है कि मिला तुमसे प्यार करने लगी होगी, जिसकी वजह से शेरनोमोर उसे पकड़कर ले गया। केट बताती है कि मुझे शेरनोमोर के बारे में नहीं पता, मगर मिला को बचाने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ दो दिन है। शेरनोमोर तक पहुँचने के लिए तुम्हें फिन के पास जाना होगा, जो कि एक जादुई नगरी में रहता था, मगर वहाँ तक पहुँचना इतना आसान नहीं है, क्योंकि जो भी वहाँ गया है वो वापस नहीं आया और तुम इस जगह के बारे में किसी को नहीं बताओगे। रुसलान कहता है कि मैं मिला को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। केट रुसलान को एक आँख से बने दरवाजे के अंदर भेजती है और उसे एक मटर की फली देकर कहती है कि जब रास्ता खत्म हो जाए तो ये तुम्हारे काम आएगी। फिर रुसलान और लेस्टर एक नई रंगीन दुनिया में पहुँचते हैं। वहीं मिला को होश आता है, वो शेरनोमोर को देखकर डर गई थी और उसे कहती है कि इसका मतलब तुम मुझसे शादी करोगे। शेरनोमोर कहता है कि मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा, मगर मैं तुम्हारे साथ जो करूँगा वो शादी करने जैसा होगा। मैं तुमसे तुम्हारे प्यार की ताकत को छीनूँगा और तुम्हें एक पत्थर की मूर्ति बना दूँगा। मिला अपनी जान बचाने के लिए आसपास रखे सामान को फेंकने लगी। शेरनोमोर उसकी तरफ़ एक जादुई टोपी फेंकता है जो मिला के सर पर गिर गई, जिसकी वजह से वो गायब हो गई थी और वहाँ से भागने लगती है। शेरनोमोर कहता है कि मेरे महल से ना कोई भाग पाया है और ना ही कोई इंसान बिना मेरी मर्ज़ी के यहाँ तक पहुँच सका। शेरनोमोर अपने जादुई केक और आइसक्रीम से मिला को ढूँढने को कहता है और अपने जादुई यंत्र में देखता है कि रुसलान और लेस्टर महल के अंदर आ गए, जिन्हें देखकर शेरनोमोर हंसने लगता है क्योंकि उसे लगता है कि उन्हें हरा देगा। वहीं राजकुमार अपने सैनिकों के साथ केट के पास जाता है और उसे रुसलान के बारे में पूछता है। केट सभी को मारकर वहाँ से भगा देती है। दूसरी तरफ़ रुसलान और लेस्टर एक खाई के पास चले गए, मगर खाई को पार करने का कोई रास्ता नहीं था। जादुई दुनिया के अंदर राजकुमार अपने साथियों के साथ केट की नज़रों से बचकर पहुँच गया था और कुछ फुटप्रिंट्स को फॉलो करके रुसलान को ढूँढने लगा। रुसलान को खाई पार करने का कोई रास्ता नहीं मिलता, इसलिए वो मटर को यूज़ करने का सोचता है, मगर उसे मटर का इस्तेमाल करना नहीं आता, जिसकी वजह से उसे ज़मीन में गाड़ने की कोशिश करता है, मगर मटर एक चूहा लेकर भाग गया था। ओना और रुसलान चूहे को रोकने की कोशिश करते हैं, मगर वो उनके साथ नहीं आता और हवा में उड़ने लगता है। ओना उड़कर चूहे के हाथ से मटर छीन लेता है। चूहा खाई में गिरने वाला था, तभी उसे रुसलान बचा लेता है और चूहे से कहता है कि मटर खाने के लिए नहीं है, ये हमें आगे जाने का रास्ता बताएगा। चूहा इशारों से रुसलान को समझाता है कि मैं जानता हूँ कि मटर का यूज कैसे करते हैं। रुसलान चूहे को मटर देता है। चूहा मटर को खा गया था और उसके बदले में उसने एक चट्टान को घुमाया, जिसकी वजह से खाई में एक जानवर का बड़ा कंकाल निकलता है, जिसके अंदर से निकलकर रुसलान अपने दोस्तों के साथ खाई को पार कर लेता है। वही मिला एक कमरे में जाती है जहां उसे केक और आइसक्रीम दिखाई दी है, जिसे खाने के लिए वो अपने सर से जादुई टोपी उतार लेती है। आइसक्रीम उससे टोपी को छीन लेती है और सभी केक मिलकर मिला को पकड़ने लगते हैं। मिला अपनी जान बचाने के लिए केक और आइसक्रीम से लड़ती है और उन्हें हराकर जादुई टोपी वापस लेकर गायब हो जाती है। शेरनोमोर अपनी छड़ी में जादू फिर से भरता है और छड़ी की मदद से वो स्टोन के राक्षस को बुलाता है। वहीं चूहा रुसलान को रास्ता बताता हुआ फिन के पास ले जाता है। फिन रुसलान को देखकर छिपकर रुसलान से कहता है कि मैं महान जादूगर हूँ, मैं तुम्हें अपने जादू से मार दूंगा। फिन को शेरनोमोर ने अपने जादू से पागल कर दिया था। रुसलान एक जादूगर होने का नाटक करता है और फिन से कहता है कि अगर तुम्हें पहले जादू नहीं दिखाया तो मैं तुम्हें मार दूंगा। फिन अपने जादू से रुसलान को मारने की कोशिश करता है। फिन का जादू काम नहीं करता, मगर फिर भी रुसलान और उसके साथी मरने का नाटक करते हैं। फिन उन्हें मरा देखकर उसके पास आता है क्योंकि उसे लगता है कि उसने बेगुनाह लोगों को मार दिया। फिन जैसे ही रुसलान के पास आता है, रुसलान उसे पकड़कर कुर्सी से बांध देता है और फिन से कहता है कि शेरनोमोर ने राजकुमारी को पकड़ लिया, हमें ये बताओ शेरनोमोर कहाँ मिलेगा। फिन बताता है कि शेरनोमोर की ताकत उसकी दाढ़ी में, जिसे काट कर तुम उसका माया जाल खत्म कर सकते हो और उसे हराने के लिए एक जादुई तलवार चाहिए, मगर वो एक शक्तिशाली योद्धा हीरो की निगरानी में रखी है। फिन रुसलान को हीरो तक पहुंचने तक का रास्ता बताता है जो कि काफी उलझन भरा था। लेस्टर फिन के बताए हुए रास्ते का मैप बनाता है और वो वहां से चले जाते हैं। स्टोन राक्षस लेस्टर और उसके साथी पर हमला करता है, जिससे बचकर वो भागने लगते हैं। वहीं राक्षस राजकुमार और उसके साथी के पीछे पड़ जाता है, जिसकी वजह से सभी भागकर छिप जाते हैं। चूहा रुसलान को हीरो के पास ले जाता है, जिसके पास जादुई तलवार थी। हीरो नींद में था और वो जोर से चीखता है, जिसकी वजह से सभी काफी दूर जाकर गिरते हैं। रुसलान के पास चूहा था, जिसे हीरो दूर रखने को कहता है क्योंकि उसे चूहे से एलर्जी थी। रुसलान कहता है कि मुझे आपकी जादुई तलवार चाहिए। हीरो ने उसे आसानी से तलवार को दे दिया था। हीरो कहता है कि अगर तुम इसे यहाँ से ले गए तो यह तुम्हारी होगी। रुसलान तलवार को जैसे उठाता है, हीरो के पास सोए सभी सैनिक जाग जाते हैं जो कि ज़ॉम्बी की तरह थे और वो रुसलान पर हमला करते हैं। रुसलान सभी सैनिकों से लड़ने लगता है और उन्हें जादुई तलवार से मार देता है, मगर वहाँ और भी ज्यादा सैनिक आ गए थे, जिनसे बचने के लिए रुसलान हीरो के नाक में चूहे को घुसा देता है, जिसकी वजह से वो जोर से चीखता है। हीरो काफी बड़ा था, इसीलिए उसकी चीख के साथ निकलने वाली हवा से सभी सैनिक उड़ गए थे।
वहीं शेरनोमोर देखता है कि रुसलान महल में तलवार के साथ आया है। रुसलान महल के अंदर जाने का रास्ता ढूंढता है, तभी उसे मिला दिखाई देती है। मिला रुसलान से कहती है कि तुम एक गरीब एक्टर हो और तुमने मुझसे झूठ कहा था कि तुम एक योद्धा हो ताकि मैं तुमसे शादी कर लूं और तुम राजा बन जाओ। रुसलान कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ बचाने आया था। मिला कहती है कि मुझे जो चाहिए था वो सब यहाँ है और शेरनोमोर भी मुझसे प्यार करता है, मैं तुम्हारे साथ नहीं आना चाहती और उसे वापस से भेज देती है। रुसलान वहाँ से उदास होकर जाने लगा। शेरनोमोर मिला से कहता है कि मैंने तुम्हारे प्रेमी को उदास करके वापस भेज दिया और वो मिला से अपनी टोपी को छीनकर उसे पकड़ लेता है। ओना ये सब देख लेता है और रुसलान को बताने की कोशिश करता है। स्टोन राक्षस रुसलान के ऊपर हमला कर देता है, मगर रुसलान मिला के छोड़ देने की वजह से मरने का डिसाइड करके राक्षस के सामने सो गया था। ओना रुसलान को मिला का लॉकेट लाकर देता है, जिसे देखकर रुसलान समझ गया था कि वो शेरनो मोर था। रुसलान अपनी तलवार से स्टोन को भगा देता है और वहाँ से मिला को बचाने जाता है। राजकुमार रुसलान को देख लेता है और उसके पीछे जाता है। वहीं शेरनोमोर ने मिला को बांध दिया था। रुसलान वहाँ जाता है, जिसे देखकर शेरनोमोर एक बड़ा ड्रैगन बनकर रुसलान के ऊपर हमला करता है और इधर उधर पटक कर मारने लगा। रुसलान जादुई तलवार से शेरनोमोर की दाढ़ी को काट देता है, जिसकी वजह से फिन फिर से ठीक हो गया था। रुसलान शेरनोमोर को पकड़ लेता है और उसे अपना माया जाल हटाने को कहता है, मगर शेरनोमोर कहता है कि इसे कोई नहीं हटा सकता, जिसकी वजह से रुसलान जादुई तलवार लेकर जाल के अंदर चला गया। रुसलान मिला को बचा लेता है, मगर खुद जाल के अंदर फंस गया था, जिसकी वजह से वो मर जाता है। राजकुमार भी वहां जाता है और मिला से कहता है कि मैं तुम्हारे लिए ठीक हूँ, वो एक गरीब था। ये सुनकर मिला को गुस्सा आता है और वो राजकुमारी को मारने लगती है और जादुई टोपी पहनकर सभी को खूब मारती है, जिसकी वजह से वो महल से नीचे गिर गए और शेरनोमोर बीच में लटक गया था। फिर रुसलान के पास आता है और वो अपनी शक्तियों से रुसलान को फिर से जिंदा कर देता है। रुसलान को जिंदा देखकर सभी काफी खुश होते हैं। शेरनोमोर ने जितनी भी राजकुमारियों को पत्थर का बनाया था वो फिर से अपने असली रूप में आ गई थी, जिसमें फिन की लवर लीना भी थी। फिन लीना से मिलकर काफी खुश होता है। रुसलान मिला से कहता है कि मैं कोई योद्धा नहीं हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मिला रुसलान से शादी करने के लिए हाँ करके उसे किस करती है। ये देखकर सभी खुश होते हैं। फिन अपने जादू से पटाखे जलाता है और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में जरूर बताना और आप नेक्स्ट मूवी कौन सी देखना चाहते हैं वो भी मुझे comment बॉक्स में जरूर बता देना। साथ ही इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.